A very good morning students. तो आज हम करते हैं आर्टिकल्स, ठीक है। आर्टिकल्स जो है हमारे Grammar में, ये जो आर्टिकल्स जो है एग्ज़ाम्स में बहुत आते हैं, ठीक है। तो आर्टिकल्स जो है वो आर्टिकल्स क्या होता है, सबसे पहले आर्टिकल्स जो है उसमें थ्री आर्टिकल्स थ्री टाइप्स के होते हैं, यानी कि क्या क्या होते हैं, ए, एन और द, ठीक है। अब आर्टिकल्स होते क्या है, आर्टिकल्स जो होते हैं words are used before and modifies noun, या नाउन के आगे जो भी, जो भी नाउन हो उसके आगे होता है ये जो आर्टिकल्स है, और मॉडिफाइज करते हैं, नाउन को मॉडिफाइज भी करते हैं, ठीक है। और ये हमेशा फंक्शंस जो करते हैं वो एडजेक्टिव की तरह करते हैं, ठीक है। और ये जो आर्टिकल्स क्या दिखाते हैं आपको, एक स्पेसिफिक दिखाते हैं, नहीं तो जनरल दिखाते हैं, या तो एक स्पेसिफिक दिखाते या जनरल दिखाते हैं, ठीक है। स्पेसिफिक मीन्स एग्जैक्ट, ठीक है, वो दिखाते हैं, और या तो नहीं तो एक जनरल दिखाते हैं, ठीक है। और इसमें थ्री टाइप्स की होते हैं, ए एंड और द, ए एंड द, ये तीनों होता है आर्टिकल्स होता है। और मैं इसमें ये बताऊं कि आपको आर्टिकल्स जो ए एंड द होता है ये तीनों क्या होता है, सिंगुलर होता है। क्या होता है, सिंगुलर, सिंगुलर होता है, ठीक है। अब देखो, अब types of articles, types of article कितना होता है, दो होता है। एक होता है डेफिनेट्स ऑफ डेफिनेट आर्टिकल्स और सेकंड जो होता है इनडेफिनेट आर्टिकल्स। अब डेफिनेट आर्टिकल्स में क्या आता है, द, सिर्फ द आता है। इनडेफिनेट आर्टिकल्स में ए और एन, एन और ए, ए और एन आते हैं, ठीक है। ये दोनों जो है इनडेफिनेट में आते हैं और द जो है डेफिनेट में आते हैं। अब इसमें क्या दिखाते हैं, डेफिनेट आर्टिकल्स में हमेशा स्पेसिफिक, ठीक है, एग्जैक्ट यानी कि वही है करके ऐसे स्पेसिफिक दिखाते हैं, यूनिक दिखाते हैं, ठीक है। और इनडेफिनेट आर्टिकल्स जो होता है वो बिल्कुल जनरल होता है, ठीक है, जनरली होता है, ठीक है। तो इसमें मैं अगर आपको एक एग्जाम्पल दूं, यहाँ पर, यहाँ पर मैंने एग्जाम्पल भी लिखा हुआ है। यहाँ पर देखो, यहाँ पर ऐसे करके कुछ एप्पल्स है, ठीक है। यहाँ पर कुछ तीन चार ग्रुप्स ऑफ एप्पल्स है, ठीक है। तो उस ग्रुप ऑफ एप्पल्स में से आपको एक खाना है, ठीक है। तो फिर आपने बोलना है I want to eat an apple, यानी कि एक एप्पल खाना है from the group of apple, group of apple में से आपको एक एप्पल खाना है। आप उसी एप्पल को आप अगर स्पेसिफिक दिखाते हैं I want to eat the apple, यहाँ पर आपने द यूज किया, the apple which is at first position, यानी कि फर्स्ट पोजीशन, आपको सिर्फ फर्स्ट पोजीशन वाला ही खाना है, तब हम क्या, आप क्या यूज करते हैं, द यूज करते हैं, यानी कि वो आप, आप उस एप्पल को स्पेसिफिक दिखाते हैं, उसी, उसी एप्पल को खाना है, ठीक है।
अब यहाँ पर आपको आर्टिकल्स जो होता है वो थ्री होता है, तीन टाइप्स की होता है ए एन और द और इसमें ये तीनों जो है हमेशा सिंगुलर होता है और इसमें डेफिनेट और इनडेफिनेट आर्टिकल्स होता है। डेफिनेट आर्टिकल्स में द होता है इनडेफिनेट आर्टिकल्स में ए और एन होता है। ठीक है? Now next comes हम यूजेस अब यूजेस ए और एन को कब यूज़ करते हैं? ठीक है? ये पढ़, ये हम पढ़ाएँगे, ठीक है? अब ए और एन ठीक है? जैसे नॉर्मली हमारा ट्वेंटी सिक्स लेटर ये जो आप जो इतने बड़े बच्चे हो, आपको पूरा पता होगा, ये आर्टिकल्स जो है बहुत छोटे छोटे बच्चे को आते हैं, ठीक है? तो आपको ये पता होना बहुत ज़रूरी है, ठीक है? सबसे पहले देखो लेटर्स में 26 लेटर होता है अल्फ़ाबेट लेटर्स जो होता है वो 26 लेटर होता है, उसमें वॉवल्स होता है फाइव और कॉन्सोनेंट्स जो होता है वो 21 अब देखो फाइव वॉवल्स में से क्या क्या आते हैं? ए ई आई ओ यू और बाकी जो भी ट्वेंटी वन है वो कॉन्सोनेंट्स में आते हैं। अब वोवल साउंड एन ठीक है, जब भी वोवल का साउंड होता है, उसके आगे हम एन यूज़ करते हैं। जब भी कॉन्सोनेंट का साउंड हो, उसके आगे हम ए यूज़ करते हैं। अब यहाँ पर देखो साउंड वोवल की साउंड के बारे में कॉन्सोनेंट साउंड के बारे में, हम लेटर्स के बारे में नहीं बोल रहे साउंड ठीक है? जैसे कि यहाँ पर मैंने एग्जांपल लिखा हुआ an ant A N T ant ठीक है? तो आवाज़ भी ए की आ रहा है तो फिर उसके आगे क्या होगा? An an enemy an ice cream an orange ठीक है? जब भी वोवल का साउंड हो, उसके आगे हम क्या यूज़ करते हैं? एन यूज़ करते हैं। यहाँ पर एक लिखा हुआ है एन आर यहाँ पर एच जो है साइलेंस हो जाते हैं, फिर हम आ का साउंड निकाल आर ठीक है? तो फिर उस आ का साउंड जब भी हम निकालते हैं, उसके आगे एन आते हैं। इसी तरह ऑनेस्ट ऑनेस्ट ठीक है? एन ऑनेस्ट यहाँ पर तो कॉन्सोनेंट है। अगर हम लेटर में देखो तो कॉन्सोनेंट है बट जब हम साउंड यूज़ करते हैं तो फिर उसमें ऑनेस्ट ओ की साउंड यानी कि वोवल साउंड आते हैं, उसके आगे हमें एन आते हैं एन एन ठीक है? इसी तरह कॉन्सोनेंट का साउंड जैसे कि a boy a horse a woman a book a university ठीक है? यहाँ पर वाई का साउंड आता है, ठीक है? साउंड जो है वाई का आता है है तो यहाँ पर यू है यू तो वोवल है तो हमें एन यूनिवर्सिटी आना चाहिए बट हमारा साउंड जो होता है वो वाई का साउंड आते हैं। यहाँ पर भी वाई का साउंड आता है अ वन आई ठीक है, एन कभी नहीं बोलते वन वन रुपी ठीक है तो फिर इसके आगे क्या आते हैं? ए इसी तरह आ यूरोपियन ठीक है, इसी तरह हम जो ए और एन यूज़ होता है, वो एन जो होता है वोवल साउंड के आगे होता है और कॉन्सोनेंट ए जो होता है कॉन्सोनेंट साउंड के आगे होता है। ठीक है, अब हम नेक्स्ट देखो यहाँ पर यूजेस ऑफ़ द सबसे पहले अब हम जब द कहाँ पे यूज़ होगा उसके बारे में करते हैं। अब द का सबसे पहले प्रोनाउंसिएशन ऑफ़ द यानी कि प्रोनाउंस प्रोनाउंस कैसे करते हैं? जब भी वर्ड्स के आगे कुछ वोवल साउंड की आगे दा होता है, उसको हम दा नहीं बोलते, the. The America, the apple, the onion. अगर यहाँ पर हम कॉन्सोनेंट का साउंड हो तो फिर हम द बोलते हैं फिर, ठीक है? अगर वोवल का साउंड हो तो फिर वोवल का जो भी वर्ड्स हो उसके आगे हमने द यूज़ करना है, बट वोवल का साउंड हो तो आप दी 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 करके बोलना है। अगर आपने कॉन्सोनेंट हो, कॉन्सोनेंट साउंड्स हो तो उसके आगे जो भी आप दा यूज़ कर रहे हो उसको दा ही बोलते हैं, दा, ठीक है? तो यहाँ पर देखो five important usage of the. एक यूसेज द का कहाँ कहाँ पे यूज़ होता है। सबसे फ़र्स्ट जो है, it is use to refer to something which has already been mentioned, यानी कि एक ऐसा, it is use to refer to something which has already, यानी कि पहले ऑलरेडी मेंशन किया हुआ है, उसको जब हम दा यूज़ करते हैं तब तब हम दा यूज़ करते हैं, ठीक है, यानी कि रिपीट यूज़ होता है, ठीक है। आपको जब एग्जाम्पल्स होगा तो आपको क्लियर पता लग जाएगा। यहाँ पर देखो, ही हैज़ अ गर्ल, यानी कि उस, यानी कि ही हैज़ अ गर्ल, उसका एक, उसके पास एक लड़की है, यानी कि गर्ल है, द गर्ल, यानी कि विच गर्ल, वही वाला गर्ल, तो उसके आगे हम क्या यूज़ करते हैं, द, ठीक है। उस गर्ल को फिर से हम उसके बारे में बोल बोल रहे हैं तो फिर उसके आगे हम द यूज़ करते हैं। He has a girl, the girl wants to become a doctor, ठीक है। इसी तरह the I ate an apple, यानी कि उन्होंने एक एप्पल खाया, द एप्पल कौन, विच एप्पल, जो एप्पल उन्होंने खाया, द एप्पल वाज स्वीट, ठीक है, यानी इसी एप्पल को फिर से रिपीट हो रहा है तो उसके आगे हम क्या यूज करते हैं, द यूज करते हैं। क्लियर है। अब नेक्स्ट सेकंड जो है, सेकंड कौन सा है, अब देखो यहाँ पर second, it is used when we talk about a particular person और अ थिंग। हम किसी पर्टिकुलर पर्सन या किसी पर्टिकुलर चीज के बारे में बात करते हैं तब हम द यूज करते हैं। यहाँ पर लिखा हुआ है my father enjoyed the book you gave him. My father enjoyed, यानी कि मेरी फादर जो है वो बुक पढ़ते टाइम जो मैंने बुक दिया था वो इंजॉय किया, यानी कि उसी बुक्स को, उसी बुक को उन्होंने पर्टिकुलर करके उसी बुक्स को रेफर किया हुआ है, उसी बुक को दिखा रहा है तो उसके आगे क्या आते हैं? दा आते हैं। Let's go to the park यानी कि the park means वो रेंडमली कोई पार्क में नहीं जाएगा, उसी पार्क को जाएगा जो उसके, उनके सामने है। ठीक है let's go to the park उन लोगों को पता है। ठीक है, अब थर्ड जो है it is used when a singular noun is used to represent a whole class अब सिंगुलर नाउन और ये द कब यूज़ होता है? एक सिंगुलर नाउन यानी कि सिंगुलर नाउन मीन्स यहाँ पर एग्जांपल में दिया हुआ है the cow is useful animal the cow हर, यानी कि एक यूजफुल एनिमल्स जो है, वो सारे काउ को बोल रहा है, ठीक है? यानी कि एक सिंगुलर नाउन एक नाउन होल क्लास को रिप्रेजेंट करते हैं, ठीक है? पूरे क्लास को रिप्रेजेंट करते हैं। काउ बहुत ज़्यादा है तो फिर वो काओ को रिप्रेजेंट करते हैं, वो सिंगुलर है बट वो होल क्लास को रिप्रेजेंट कर रहा है, हर एक काओ को रिप्रेजेंट कर रहा है, उसके आगे हम दा आते हैं, ठीक है? जैसे कि the cat loves comfort whole सारे कैट को लव कंफर्ट पसंद है तो फिर यहाँ पे सिंगुलर एक हम एक कैट को बता रहा है बट वो रिप्रेजेंट सारे कैट को कर रहा है, तब हम दा यूज़ करते हैं, ठीक है? अब next it is used before some proper noun ठीक है? कुछ एक ऐसा प्रॉपर नाउन है प्रॉपर नाउन आपको जब हम हमने नाउन किया था, एक प्रॉपर नाउन होता है, उस नाउन के आगे, कुछ प्रॉपर नाउन के आगे यूज़ होता है। जैसे कि ओशन और सीज हो ओशन और सीज में the Pacific the Black Sea ठीक है? जब भी ओशन का नाम हो या सी का नाम हो, तब हम दा यूज़ करते हैं। जब भी हम रिवर का नाम हो, तब हम द गंगा द नाइल करके यूज़ करते हैं। डेजर्ट्स का नाम हो द सहारा ठीक है? इसी तरह देखो ग्रुप्स ऑफ़ आइलैंड देखिए आइलैंड्स हो तो फिर द वेस्ट इंडीज ठीक है? माउंटेन रेंजेस हो तो the mountain ranges holy book यानी कि होली बुक हो होली बुक आपको पता है, आपको जब भगवत गीता होता है, ठीक है? क्रिश्चियन लोग द बाइबल्स होता है, मुस्लिम लोग द कुरान होते हैं तो फिर उन सब के आगे दा होते हैं, होली बुक्स के आगे, ठीक है? नेक्स्ट जो है it is use to refer the people और अ object that are unique यानी कि बहुत यूनिक है, उसके आगे हम दा यूज़ करते हैं। जैसे फॉर एग्जांपल द सन ठीक है? यानी कि सिर्फ़ एक होता है, the sun the moon the ocean the sea the Jupiter the plan यानी कि द मार्स इस तरह जो यूनिक होते हैं उसके आगे हम दा यूज़ करते हैं। और एक चीज़ आपको मैं यहाँ पर फिर से बताना चाहती हूँ, दा तब भी यूज़ होते हैं जब हम एडजेक्टिव में एडजेक्टिव में हमने डिग्री ऑफ़ कंपैरिजन किया था। डिग्री ऑफ़ कंपैरिजन में हमारा क्या होता था, एक पॉजिटिव एक पॉजिटिव करके होता था, एक कंपैरेटिव करके होता था कंपैरेटिव करके होता था और लास्ट में एक सुपरलेटिव करके होता था, ठीक है, सुपरलेटिव, ठीक है। आप यहाँ पर आप अगर पॉजिटिव में अगर आप फॉर एग्जांपल गुड लिख रहा हो तो यहाँ पर गुड, बेटर, बेस्ट करके सुपरलेटिव में होता है। तो जब भी सुपरलेटिव आते हैं, सुपरलेटिव के आगे दा आते हैं। द यंगेस्ट, ठीक है, यंग, यंगर, यंगेस्ट होता है तो द यंगेस्ट। लास्ट में सुपरलेटिव के आगे हमेशा दा यूज होता है। Beautiful, more beautiful, the most beautiful, ठीक है। तो इस ये सुपरलेटिव के आगे भी द होता ही होता है, ठीक है। तो आपको द कहाँ कहाँ पे यूज होता है, आपको आ, देखो एक तो यूज कहाँ पे होता है, जहाँ पर उसी आ, जो भी नाउन हो उसको रिपीट हो रहा हो, ठीक है। और सेकंड जो कहाँ पे यूज़ होता है, द कहाँ पे यूज़ होता है, जब पर्टिकुलर पर्सन या पर्टिकुलर चीज़ के बारे में हम बातें कर रहे हो, ठीक है। यानी कि एक सिंगुलर नाउन हो उसको होल क्लास को रिप्रेजेंट कर रहा है, तब हम द यूज़ होता है। और कुछ एक ऐसा प्रॉपर नाउन है जैसे ओशन और सी से, तब द यूज़ होता है। River, deserts, group of islands, mountain ranges, holy book, इन सब के आगे द होता है। और एक बिल्कुल यूनिक चीज़ हो उसके आगे द यूज़ होता है। और लास्ट में यहाँ पर नंबर फाइव लिखा हुआ है, नंबर सिक्स भी है, जो डिग्री ऑफ कंपैरिजन में सुपरलेटिव होता है उसके आगे क्या है, द यूज़ होता है। ओके, तो दैट्स ऑल ऑफ आर्टिकल्स, यानी कि जो भी आर्टिकल्स है वो यही है आपको usage of a an an and the. Okay, thank you so much.